Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट के बारे में। यदि हम बात करें हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट, इसको HPLC test के नाम से भी जानते हैं। यदि हम बात करें क्या होता है, तो हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस जो होता है एक प्रकार का ब्लड टेस्ट है जो हमारे ब्लड में विभिन्न प्रकार के हीमोग्लोबिन जो होते हैं उनके लेवल को मापता है। काफ़ी बार ये हीमोग्लोबिन सही होते हैं, काफ़ी बार ये असामान्य अबनॉर्मल हीमोग्लोबिन भी होते हैं। तो हमारे शरीर में HPLC test जो होता है एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन के लेवल को मापता है। यदि हम बात करें हीमोग्लोबिन क्या होता है, तो हीमोग्लोबिन का जो संबंध होता है लाल रक्त कोशिकाएं मतलब रेड ब्लड सेल से होता है। इसके अंदर क्या होता है, रेड ब्लड सेल्स के अंदर हीम नाम का कंपोनेंट होता है जिसकी वजह से ब्लड का कलर लाल होता है। उसके अलावा जैसे आप देख रहे हैं हीम के अलावा इसमें ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स होता है जो ऑक्सीजन सांस लेने में मदद करते हैं। उसके अलावा आयरन भी होता है। ये सारी चीज़ें मिलकर ही होती हैं, आरबीसी को एक उसका रूप देती हैं। अब यदि हम बात करें कि हमारे शरीर में कितने तरह के हीमोग्लोबिन होते हैं, तो जैसा हमने बात करी ये जो होता है मुख्यतः हीमोग्लोबिन A1, hemoglobin A2, उसके अलावा हीमोग्लोबिन F, हीमोग्लोबिन S और प्लाज्मा, ये इस प्रकार के हीमोग्लोबिन होते हैं। अब यदि हम बात करें कि Normal Haemoglobin Values कितनी होती हैं, तो मतलब कौन प्रकार का जो हीमोग्लोबिन है वो कितना होना चाहिए, तो यदि हम वयस्कों में बात करें तो इसमें हीमोग्लोबिन ए जो होता है 95 से 98% होता है, हीमोग्लोबिन A2 जो होता है 2% से 3%, हीमोग्लोबिन F 0.8 से 2%, हीमोग्लोबिन S, C, D, E और अन्य जो होते हैं उसमें 0% या उससे कम मात्रा इसमें होती है। यदि हम बात करें बच्चों में हीमोग्लोबिन, तो बच्चों में ए जो होता है एफ का लेवल अधिक होता है और उसके बाद में हीमोग्लोबिन ए और ए टू आते हैं, मतलब 50% से 80% हीमोग्लोबिन एफ होता है। उसके बाद में जो होता है जो होता है ए और ए टू आते हैं। यदि हम बात करें कि हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट क्यों किया जाता है, तो सबसे पहला कारण होता है कि व्यक्ति को बहुत ज़्यादा थकावट रहती है क्योंकि खून की कमी वगैरह है, ऑक्सीजन के लेवल की कमी है। उसके अलावा त्वचा का पीला पड़ना है, जैसे कि पीलिया की कंडीशन हो जाती है, खून नहीं बनता है शरीर में। आ, उसके अलावा शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, खून की कमी है, एनीमिया है, या फिर बच्चों में उनकी ग्रोथ वगैरह बढ़ती नहीं है, या डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है, तो उस कंडीशन में भी जो होता है ये HPLC test करवाया जाता है। उसके अलावा बहुत सारी जेनेटिक बीमारियां जैसे सिकल सेल एनीमिया है, थैलेसीमिया है तथा अलग बहुत सारे अन्य ब्लड डिसऑर्डर के केसेस में भी HPLC है हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट करवाया जाता है।
यदि हम बात करें हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट, इसका प्राइस कितना होता है, तो इसका जो प्राइस होता है आठ सौ रुपये लगभग होता है। इसको H P L C electrophoresis test के नाम से जानते हैं। सो उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.